नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, अगर आपका ज़मीन रोड लेवल से 6 से 7 फीट की गहराई में है तो आपके लिए बेसमेंट बनाना ही सही ऑप्शन रहेगा, क्योंकि जो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों सॉइल फिलिंग यानी कि मिट्टी भरने का, वो आपके लिए सही नहीं रहेगा, क्योंकि 6 से 7 फीट अगर हम मिट्टी भरने जाते हैं दोस्तों हमारा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, साथ ही साथ उसका कोई फ़ायदा भी नहीं होने वाला है। लेकिन दोस्तों अगर आप बेसमेंट बनाने वाले हैं तो आपको एक किफ़ायती तरीका बताने वाला हूं जिसके जरिए आप जो है बहुत ही किफ़ायती तरीके से अपना बेसमेंट कम पैसे में तैयार करवा पाएंगे। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं मिट्टी भरने वाला ऑप्शन मैं क्यों मना कर रहा हूं। दोस्तों पहले तो आप 6 से 7 फीट मिट्टी भरवाएंगे तो इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों मिट्टी का सेटलमेंट होने में थोड़ा समय लगता है, तो आपको कुछ साल जो है वो इंतजार करना होगा मिट्टी सेटल डाउन होने का। दोस्तों आप जो है वो जब तक हार्ड सॉइल आपको ना मिले वहाँ पे फुटिंग आपको नहीं देना चाहिए, तो आप जो है वो नई मिट्टी भर के उस पर फुटिंग या फिर कॉलम खड़ा नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास जो ऑप्शन बचता है वो ये है कि हम लोग जो है वो रिटेनिंग वाल के सहारे जो है वो अपना बेसमेंट तैयार करवा। अगर आप एक किफ़ायती और मजबूत बेसमेंट बनाना चाहते हैं तो सारा का सारा खेल जो है वो रिटेनिंग वाल पे टिका हुआ रहता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ रिटेनिंग वाल आपको आखिरकार किस तरह से बनवाने हैं। दोस्तों रिटेनिंग वाल जो है वो 9 से लेकर के 10 इंच का retaining wall more than enough होता है, लेकिन आपको पूरा का पूरा कास्टिंग करवाने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि 9 इंच का जो रिटेनिंग वाल है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, 5 इंच और 4 इंच। दोस्तों जो बाहरी 4 इंच है उसको आप जो है वो आरसीसी करवा सकते हैं, यानी कि आप जो है वो कंक्रीटिंग करवा सकते हैं। और आप उसमें सरिया की अगर बात कर लेते हैं दोस्तों तो मेन बार 10 एम एम का रखेंगे और डिस्ट्रीब्यूशन बार आपको जो है वो 8 एम एम का भी काम चल जाएगा। अगर दोस्तों सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग की बात कर लेते हैं तो आप दोस्तों इसमें 10 से 11 inch centre to centre spacing सरिया के बीच रख सकते हैं। अगर दोस्तों बात कर लेते हैं कि हमारा जो आरसीसी है वो कितना करवाना है, दोस्तों नीचे से लेकर के आपका बेस से लेकर के दोस्तों जितना बगल वाले ज़मीन का जितना आपका जो है वो ग्राउंड लेवल है दोस्तों उतना तक आपको आरसीसी करवाना ही है, और उसके ऊपर दोस्तों आपको जो है वो सिंपली ब्रिक वर्क करवा लेना है। और अंदर से तो आपको सिंगल ईंट वाला ब्रिक वर्क यानी कि साढ़े चार इंच का ब्रिक वर्क दोस्तों आरसीसी से सटा हुआ करवाना ही है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं सीक्वेंस का। दोस्तों सबसे पहले आपको ब्रिक वर्क कंप्लीट करने हैं, देन आपको आरसीसी वर्क करने हैं। इससे आपको शटरिंग में काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बेसमेंट में जाने के लिए हमें एक रैंप तैयार करना होगा। दोस्तों ज़ाहिर सी बात है दोस्तों, अगर आप बेसमेंट बना रहे हैं तो आपका जो रोड है वो ऊंचाई पे है, आपका जो बेसमेंट है वो गहराई में है। दोस्तों अगर आप रैंप बनाते हैं और अपने बेसमेंट का ऊंचाई अगर दोस्तों 8 फीट से लेकर के साढ़े आठ फीट तक रखी है, जनरली यही हाइट होता है दोस्तों, तो उसमें आपको व्हीकल ले जाने में दिक्कत ना हो इसके लिए आपको फ्लोर बीम भी कंसिडर करने हैं। क्योंकि लटक बीम दोस्तों क्या होते हैं कि स्लैब से लटके हुए रहते हैं, तो आपको जो है वो वो भी माइनस करके दोस्तों आपको डिज़ाइन इस तरह से करना है कि आपका जो रैंप हो उसके ऊपर में कोई लटक बीम दोस्तों ना आ पाए। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा सहूलियत होगी। और अगर आप बेसमेंट से और रोड के बीच में अगर आपने स्पेस नहीं छोड़ा है दोस्तों तो आपको रैंप बनाने में खासी दिक्कत आएगी और साथ ही साथ दोस्तों आप सही तरीके से रैंप उसमें नहीं बनवा पाएंगे। इसलिए आपको बेसमेंट बनाने से पहले ही इन सारी चीज़ों पर सोचना होगा और उस तरह से आपको जो है वो डिज़ाइन तैयार करवाने होंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो का आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।